Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको तीन से चार साल तक की बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बनाना सिखाते हैं, जिसके लिए हमने वाइट मैचिंग का ये कपड़ा लिया है, इसके फूल से मिलाकर। ये देखिए, हमने इस तरीके से इसकी लंबाई ग्यारह इंच की लंबाई का इस तरीके से हमें कपड़ा निकाल लेना है। इस कपड़े को आप देख सकते हैं, हमने डबल करके रखा हुआ है। दो पीस है ये हमारे, और इस तरीके से इसकी चौदह इंच की चौड़ाई है। एक्स्ट्रा कपड़ा हम इसमें से काट लेते हैं। ये देखिए, ये दो पीस हमारे हो गए हैं। अब ये हमारा और बचा हुआ कपड़ा है, इसमें से हमें इस तरीके से मोड़ना है और पाँच इंच की फ्रिल लेनी है। ये लंबाई में पाँच इंच की है और इस तरीके से ये पच्चीस इंच की है। ये पच्चीस इंच की इस तरीके से इसकी चौड़ाई है फ्रिल की। दो फ्रिल हमें इसमें से काट लेने हैं। ये देखिए, हमने दो फ्रिल इसमें से निकाल लिए हैं। अब ये हमारा जो इस Top में से कपड़ा उतरा था पट्टी ऊपर से, ये दो इंच की है। इसको हमें ऊपर की साइड नेफे में लगाना है। इसको काट कर हम अलग-अलग कर लेते हैं। चौड़ाई इसकी Top जितनी है और लंबाई दो इंच की है। ये फ्रिल इस तरीके से यहाँ पर करते हुए हम लगाएंगे और इसके ऊपर इस तरीके से ये नेफा लगा देते हैं। ये हमारा और बाकी का बचा हुआ कपड़ा है, इसको हमें इस तरीके से डबल कर लेना है। ये दो इंच का है और लंबाई में आप अपने कपड़े के हिसाब से इसको रख सकते हैं। बारह इंच, पंद्रह इंच तक हम इसको रख लेते हैं। अब हम इसको काट कर अलग-अलग कर लेते हैं। ये देखिए, चार पट्टी ये हमारी कट गई है। ये हमने स्टेप के लिए पट्टियाँ काटी हैं। इस तरीके से ये पंद्रह इंच की हमने पट्टी ली है। ये हमारा ट्राउज़र का कपड़ा है, इसकी लेंथ हमने चौबीस इंच ली है। इसको हम डबल कर लेते हैं। ये पूरे अर्ज़ का हमारा कपड़ा है, एक बार और हमें डबल कर लेना है। इसकी चार तहें हो गई हैं। ये यहाँ से हमें आप देख सकते हैं, यहाँ से हमें ये आठ इंच रख लेना है और लंबाई में एक बार और हम बता देते हैं, यहाँ से हमें ये आठ इंच रखना है और लंबाई में ये दस इंच रखना है। ये आसन की लंबाई है। यहाँ से हमें इसको दो इंच आगे की तरफ को एक्स्ट्रा निकाल लेना है। ये देखिए, दो इंच हमने यहाँ से इसको आगे की तरफ को निकाल लिया है। इसकी मोहरी हमें पाँच इंच रखनी है।
ये पाँच इंच पर हमने मोहरी का निशान लगा लिया है। अब हम इसको ऐसे मिला लेते हैं। ऊपर जो हमने आसन का निशान लगाया है उससे हमें नीचे तक इसको मिला लेना है। यहाँ से हमें गोलाई कर लेनी है इसकी। ये देखिए, आसन की हमने यहाँ से गोलाई कर ली है। अब हम इसको आधा इंच अंदर की तरफ को निशान लगा लेते हैं और इसमें यहाँ से शेप दे देते हैं हल्की सी गोलाई की। ये देखिए, इसमें हमने इस तरीके से शेप दे दी है। अब हम इसको काट लेते हैं। फ्रेंड्स, ये ड्रेस बनकर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है और ये आप आसानी से घर पर बना सकते हैं दो कलर के कपड़ों में। ये हमने इसका आसन भी काट लिया है। अब यहाँ से बीच में से हम इसको हाफ हाफ पर निशान लगा लेते हैं। ये हमारा ऊपर से आठ इंच है, चार इंच पर हम निशान लगा लेते हैं और यहाँ से बीच में से मोहरी पर भी निशान लगा लेते हैं इसी तरीके से। अब ऊपर के इस निशान को हमें नीचे के निशान से मिला देना है। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसको निशान लगा दिया है। अब हम इसको काट लेते हैं यहाँ से। अब इसको दोनों को हम मिला देते हैं और इसको इसके ऊपर की तरफ रख लेते हैं। यहाँ से डेढ़ इंच पर हमें इस तरीके से निशान लगा देना है इसका। यहाँ से गोलाई कर देनी है इसमें। अब हमें इसको गोलाई को काट लेना है। ये हमारा ट्राउज़र कट चुका है। अब हम इसकी फ्रिल काटते हैं। ये देखिए, इसकी गोलाई की शेप हो गई है। यहाँ से हमें इसको फ्रिल लगाकर दोबारा से जोड़ना है। ये हमने तीन इंच की चौड़ाई में फ्रिल काटी है और लंबाई में ये आप अपने कपड़े के हिसाब से ले सकते हैं। लंबाई में पूरे अर्ज़ की है ये, जितने अर्ज़ का कपड़ा होता है हमारा, इसको डबल करके इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगानी है और इसको हमें ट्राउज़र में लगाना है। ये ट्राउज़र की लास्टिक है, ये हमने अट्ठारह इंच ली है, आप अपनी बेबी के हिसाब से ले सकते हैं। ये हमने दो लास्टिकें काटी हैं बारीक वाली, ये सोलह इंच की हमने लास्टिक काटी है। ये हमारा सबसे पहले फ्रेंड्स फ्रिल है। फ्रिल को हम नीचे से किनारी मोड़ लेते हैं Top का। जोड़ को इस तरीके से नेल से प्रेस कर लेते हैं। बारीक बारीक सी किनारी हमें इसमें इसकी मोड़ कर तैयार कर लेनी है। ये देखिए कितना प्यारा सा हमारा फ्रिल की किनारी मुड़ गई है। अब हमें इस साइड से भी इस पर सिलाई लगानी है।
सिलाई को लगा लेना है, यहाँ से पक्का कर लेना है। ये हमारा Top है, इस Top पर हम ये फ्रिल लगाएंगे। अब हम इस Top की चौड़ाई जितनी, जितना हमने आपको Top दिखाया है, इसकी चौड़ाई जितनी ही हमें फ्रिल में चुन्नटें डालकर तैयार कर लेना है फ्रिल को। तरफ हमें इसी तरीके से इसमें चुन्नटें डाल लेनी है फ्रिल में अपने, इसके बराबर माप कर तैयार कर लेना है जितना हमारा Top है। अब हम अपने Top में साइड में सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए हमारी सिलाई लग गई है। दूसरी तरफ भी हम Top में इसी तरीके से सिलाई को लगाकर तैयार कर लेते हैं। अब ये हमारा दोनों तरफ सिलाई लग गई है। अब हम अपना फ्रिल लेते हैं, इसको सीधा कर लेते हैं। फ्रिल को हमें सीधी तरफ रख कर लगाना है। ये देखिए हमें फ्रिल लेना है अपना और फ्रिल को हमें यहाँ पर रखना है। इस सिलाई से सिलाई को मिला देना है और इस पर एक सिलाई लगा देनी है। हमें फ्रिल को पूरे Top पर सिलाई लगाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए हम इस तरीके से इस पर सिलाई लगा लेते हैं। अपने फ्रिल को Top के ऊपर चिपका लेते हैं। ये यहाँ से हमारी सिलाई आ गई है दूसरी। ये देखिए हम इस तरीके से इसमें चुन्नटें डालकर और Top पर रखकर फ्रिल को अपने तैयार कर लिया है। ये ऐसे हमारा फ्रिल आ गया है। अब हमने ये जो दो इंच की पट्टी काटी हुई है इस पे सिलाई लगा ली है। अब ये पट्टी को हम उल्टी तरफ रखते हैं, अंदर की तरफ हमें रखना है इसको पट्टी को, और इसके ऊपर एक पैर की सिलाई लगा देनी है। जो सिलाई हमने Top पर अंदर की साइड लगाई हुई है उस सिलाई पर ही हमें इस सिलाई को लगाना है। चारों तरफ हमें इसी तरीके से पट्टी लगानी है, पट्टी को खींचना नहीं है, ना ही नीचे को Top को खींचना है। ये देखिए यहाँ तक हमारी पट्टी आ गई है। अब हम इस पट्टी को यहाँ से जोड़ लेते हैं। ये थोड़ी सी एक्स्ट्रा है, इसको हम काट देते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमारी ये पट्टी लगकर तैयार हो गई है। अब हमें इसको ऊपर की तरफ को मोड़ना है। जो सिलाई हमने नीचे लगाई हुई है फ्रिल की, और जिस सिलाई से ये कप पट्टी लगाई हुई है हमने, उसको हमें सिलाई को नीचे की सिलाई को इसके नीचे दाब देना है। कहीं से भी हमारी सिलाई दिखनी नहीं चाहिए।
देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारा नेफा तैयार हो रहा है। यहाँ से हमें एक से डेढ़ इंच के करीब छोड़ देना है, क्योंकि हमें यहाँ से इसके अंदर लास्टिक को पिरोना है। लास्टिक हमने दो काट ली है, एक नीचे लगने के लिए, एक और यहाँ लगने के लिए। फिर में इस प्लास्टिक को पिरो लेते हैं और इसके अंदर हम डाल देते हैं। हमें लास्टिक से थोड़ा सा नेफे को ज़्यादा रखना पड़ता है, जिससे हमारी लास्टिक आराम से इसके अंदर पिर जाए। लास्टिक को इस साइड से हमने निकाल लिया है। अब एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखते हुए हम इस पर पक्की सिलाई लगा देते हैं। सिलाई हमें दो तीन लगानी है। खींचकर इसको हमें बराबर कर लेना है। यहाँ पर हम खुला हुआ हिस्सा जो ये हमारा है, इस पर सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए सिलाई लग गई है ये। अब नीचे की साइड से हम बारीक किनारी मोड़ लेते हैं टॉप की। जैसे हमने फ्रिल की किनारी मोड़ी थी, इसी तरीके से हमें नीचे की किनारी भी मोड़ लेनी है। ये देखिए हमारी किनारी मुड़ चुकी है। अब हमें यहाँ से चार इंच पर, ये देखिए चार इंच को हमें इस तरीके से मोड़ लेना है टॉप को और इस पर निशान लगा लेना है। दोनों साइड से हमें सेम मोड़ना है। अब हम अपनी लास्टिक लेते हैं। लास्टिक को हम गोल करके भी लगा लग सकते हैं सिलाई करके और इस तरीके से भी लगा सकते हैं। जो हमने टॉप पर अपने निशान लगाया है, उस निशान पर आप चौक से भी इस पर निशान लगा सकती हैं। ये देखिए, खींचते हुए हमें इसको लास्टिक को धीरे धीरे खींचना है और उसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। दूसरे पीस पर भी हम अपने इसी तरीके से लगा लेते हैं। ये हमने चारों तरफ़ लास्टिक लगा दी है। अब इस पर हमें डबल सिलाई लगानी है। लास्टिक पर एक सिलाई हमने लगा दी है और एक और लगा रहे हैं इस पर। लास्टिक के बराबर में एक और सिलाई लगानी है। ये देखिए हमने डबल सिलाई से लास्टिक लगा ली है। ऊपर की साइड की लास्टिक भी हमने डाल दी है। अब ये हमारी स्टेप है। स्टेप पर हम इस तरीके से सिलाई लगाकर इसको चार स्टेप हैं ये हमारी। चारों स्टेप को हम ऐसे ही सिलाई लगाकर तैयार कर लेते हैं। अब हम इसको किसी भी चीज़ की मदद से पलट लेते हैं। ये स्टेप हमने यहाँ से पलट ली है। चारों स्टेप और इन पर प्रेस कर ली है। अब यहाँ से दो इंच का हम निशान लगाते हैं। अंदर की तरफ़ हमें निशान लगाना है। इस साइड से भी हमें दो इंच का ही निशान लगा देना है। बाकी हिस्सा बीच में छोड़ देना है। यहाँ पर हम अपनी स्टेप लेते हैं और इसके अंदर रख कर लगा देते हैं स्टेप को।
ऊपर की साइड से हम सिलाई लगाते हैं। जो सिलाई हमने नेफे पर लगाई हुई है उसी सिलाई के ऊपर हम ये सिलाई लगा देते हैं। हमारी अलग से सिलाई नहीं चमकती है। ये स्टेप हमारी लग गई है। हमें तीन स्टेप और इसी तरीके से लगाकर तैयार कर ली है। ये देखिए, हम इसको बेबी को पहनाकर स्टेप को बांध देते हैं। अब ये हमारे ट्राउज़र की फ्रिल है, इसको हम डबल कर लेते हैं और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं। तीनों फ्रिल पर हमने इसी तरीके से सिलाई को लगा ली है। ये देखिए, अब हमें इस फ्रिल को चुन्नटे डालकर तैयार कर लेना है। हमें अपने ट्राउज़र से चार इंच इस फ्रिल को कम रखना है। गोलाई और लंबाई माप कर चुन्नटें आप इसमें किसी भी तरह की डाल सकती हैं। ये हमारा ट्राउज़र है। अब इस पर हमें गोलाई से नीचे की तरफ मोहरी से हमें ये फ्रिल लगा कर रखनी है। ये देखिए कितनी प्यारी सी हमारी फ्रिल लग गई है। अब हम ऊपर तक इसको ऐसे ही लगा देते हैं और ऊपर का चार इंच का हिस्सा हम इसमें छोड़ देते हैं लगाने के लिए। ये देखिए, तीन से चार इंच हम छोड़ देते हैं। ये हमारा खुला हुआ हिस्सा है, इसको भी हम चुन्नटे डालकर इसी तरीके से एक प्लेट्स डालकर हमने यहाँ पर गोलाई कर दी है इसकी। ये इस साइड में हमने इस तरीके से लगा ली है। थोड़े से हिस्से पर ही हमें इसमें फ्रिल लगाना है, छोटे पीस में, बड़े में हमें ऊपर तक लगाना है नीचे तक, और छोटे में हमें तीन से चार इंच तक ऊपर की तरफ फ्रिल को लगाना है और गोलाई में लगाना है। अब हम इस पीस को इसके ऊपर रखते हैं और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, ये जो छोटा पीस है इसके ऊपर भी हमने फ्रिल फ्रिल लगाने के बाद उसके ऊपर डबल सिलाई लगाई हुई है। हम आपको इसमें दिखाएंगे किस तरीके से डबल सिलाई लगाते हैं। ये देखिए, जहाँ तक हमारी गोलाई आई है वहाँ तक हमने इसको इसके ऊपर रख दिया है। बाकी दोनों पीस नीचे से हमारे अलग-अलग हो गए हैं। ये ऐसे हम करते हुए यहाँ तक लास्ट तक फ्रिल को लगा देते हैं। देखिए, अब हम एक पैर की इसके ऊपर और सिलाई लगा रहे हैं। इस तरीके से हमारी ऊपर की साइड डबल सिलाई हो जाती है, जिससे हमारी फ्रिल भी सेट हो जाती है और इसमें फिनिशिंग भी बहुत ज़्यादा आ जाती है। ये हमारा फ्रिल लग गया है, आप देख सकते हैं इस तरीके से। अब दूसरे पीस में भी हम ऐसे ही सिलाई लगाकर इसको तैयार कर लेते हैं। अब हम इसका आसन मिला लेते हैं। दोनों मोहरी पर हमने फ्रिल लगा ली है अपनी ऊपर की तरफ तक। आसन पर अंदर की तरफ हम एक सिलाई लगा लेते हैं। अब आसन पर कट लगा लेते हैं। इसको ऐसे पलट लेना है और इसके नीचे जिस साइड में हम सिलाई लगा रहे हैं उसी साइड में हमें इसके नीचे कपड़े को कर लेना है। यहाँ पर भी हमें डबल सिलाई लगानी है।
जिससे इसका रेडीमेड का लुक आ जाता है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हमारा ट्राउज़र बनकर तैयार हो जाता है। दूसरे आसन पर भी हमें इसी तरीके से सिलाई लगा लेनी है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बीच का सिलाई लगा रहे हैं ट्राउज़र पर। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, इसलिए वीडियो को थोड़ा सा हमें फास्ट करना पड़ता है। प्लीज़ अगर आपको ये ड्रेस बनानी हो तो ध्यान से देखिए, जिससे आपकी समझ में अच्छी तरीके से आ सके। ये देखिए, हमने लास्टिक से इसको नेफे को बीच में हमने सिलाई लगा ली है और डबल सिलाई लगाई है ट्राउज़र में। यहाँ से इसको हम थोड़ा सा लास्टिक से फालतू नेफे को लेते हैं और इसमें एक से डेढ़ इंच तक खोल देते हैं थोड़ा सा हिस्सा, जिससे हम लास्टिक आराम से पिरो सकें। अब लास्टिक को हम किसी भी चीज़ की मदद से इसके अंदर पिरो देते हैं। फ्रेंड्स, आप ये किसी और Top के साथ भी बेबी को पहना सकते हैं और जो Top हमने बनाया है आप उसको जीन्स वगैरह किसी के भी साथ बेबी को पहना सकते हैं। वैसे ये फुल ड्रेस बनकर भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है बेबी के पहनकर। आप बचे हुए कपड़ों में से भी इसको बना सकते हैं। छोटे छोटे पीस सूट में से हमारे बच जाते हैं। लास्टिक को खींचकर इस तरीके से हमें तैयार कर लेना है। अब इस खुले हुए हिस्से पर हमें सिलाई लगा लगा देनी है। ये यहाँ पर हमने लास्टिक पर ऊपर की तरफ सिलाई लगा लेते हैं ताकि हमारी लास्टिक अच्छी तरीके से सेट हो जाए। हमें इस पर लास्टिक पर खींचकर सिलाई लगानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारे सा हमारा ट्राउज़र बनकर तैयार हो गया है। ये यहाँ से आगे से ये हमारा ट्राउज़र तैयार हो गया है। ये बेबी के पहनकर मोरी पे ऐसे आएगा। डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा इसका बन गया है। ये तीन से चार साल तक की बेबी के लिए है। छोटे से ही पीस में हमारा ये कितना प्यारा सा ट्राउज़र बनकर तैयार हो गया है। ये यहाँ पर हमने बो लगा दी है और इस जगह इलास्टिक लगा दी है Top में। Top भी देखिए हमारा कितना खूबसूरत सा बनकर तैयार हो गया है। यहाँ से हम इसको इस स्टेप को बेबी को पहनाकर बांध देते हैं। बहुत ही प्यारी सी ये हमारी ड्रेस थ्री फोर ईयर बेबी के लिए तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस तरीके से इस ड्रेस को पहना देते हैं। फ्रेंड्स, हमने अपने चैनल पर बेबी के बहुत प्यारे प्यारे से डिज़ाइन डाले हुए हैं। न्यू बर्न बेबी से यंग गर्ल तक के लिए हमने बहुत ही डिज़ाइन डाले हुए हैं। देखिए कितना प्यारा सा ये Top और ड्रेस बनकर हमारी तैयार हो गया है। इसी तरह के प्यारे प्यारे से हमने डिज़ाइन डाले हुए हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और प्यारे प्यारे से डिज़ाइन लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय।